यवतमाल जिले के दिग्रस पंचायत समिति की पुरानी इमारत जर्जर हो चुकी है। पंचायत समिति का प्रांगण मवेशियों के विचरण केंद्र में तब्दील हो चुका है। हालांकि यहाँ नई इमारत का काम बीते तीन से चार सालों से अधर में लटका पड़ा है। इसका काम अपने अंजाम तक कब पहुंचेगा, इससे खुद गट विकास अधिकारी भी अनजान है। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबैर खान की यह खास रिपोर्ट।
ये दिग्रस पंचायत समिति का प्रांगण है जो इन दिनों गधेघाट या फिर कोंडवाड़ा में तब्दील हो चुका है। यहाँ बड़े पैमाने पर आवारा पशु आराम फरमाते नजर आते हैं। वैसे भी दिग्रस पंचायत समिति की इमारत जर्जर अवस्था को पहुंच चुकी है। 1960 में बनी यह इमारत न सिर्फ खस्ता हाल हो चुकी है, बल्कि यहाँ की दुरावस्था को देखकर लगता है कि पंचायत समिति का प्रशासकीय स्तर भी दुरावस्था का शिकार हो चुका है, क्योंकि दिग्रस पंचायत समिति की नई इमारत का काम बीते तीन से चार सालों से अधर में लटका पड़ा है। मालूम हो कि दिग्रस पंचायत समिति के सभी कार्यालयों को एक ही छत के नीचे लाने के लिए इस नई इमारत का काम बड़े जोरों शोरों के साथ शुरू तो किया गया था, लेकिन बाद में उतने ही जोरों शोरों से इस काम को ब्रेक भी लग चुका है। गौरतलब है कि दिग्रस पंचायत समिति के पुराने कार्यालयों में बारिश के दिनों में सीलिंग से पानी का टपकना, इसके अलावा पुरानी इलेक्ट्रिक फिटिंग सहित विभिन्न समस्याएं देखी जा सकती है। मालूम हो कि साल भर पहले जिला परिषद का जिला पूर्ति विभाग पंचायत समिति कार्यालय तहत दिग्रस शहर में शुरू किया गया है, जिसका कार्यालय पंचायत समिति में न होकर पंचायत समिति कार्यालय से किसी अन्य दूर जगह पर शुरू किया गया है। इस नए कार्यालय का किराया पंचायत समिति को चुकाना पड़ रहा है। अगर इस इमारत को तत्काल तैयार किया जाता तो जलापूर्ति कार्यालय भी अन्य कार्यालयों की तरह ही एक ही छत के नीचे आ जाता और इसका किराया भी बच जाता, लेकिन पंचायत समिति के स्थानीय गट विकास अधिकारी हो या जिला परिषद के वरिष्ठ अधिकारी, उनकी उदासीनता से जलापूर्ति कार्यालय पंचायत समिति कार्यालय के प्रांगण से कोसों दूर शुरू किया गया है। पंचायत समिति की नई इमारत के बारे में जब स्थानीय गट विकास अधिकारी रमेश खरोड़े से बात की गई, तब उन्होंने बताया कि उन्होंने उनके स्तर पर नई इमारत के काम को गति दिलाने के लिए प्रयास किए हैं। इसके लिए वरिष्ठ अधिकारियों से पत्राचार भी किया गया है। खरोड़े के मुताबिक वे खुद भी चाहते हैं कि एक ही छत के नीचे दिग्रस पंचायत समिति के सारे कार्यालयों का काम जल्द से जल्द शुरू हो, ताकि यहां आने वाले ग्रामीण विभाग की जनता को अपने काम के लिए इधर उधर दौड़ न लगानी पड़े। इस पूरे मामले को लेकर जब INBCN की टीम ने जिला परिषद के कार्यकारी अभियंता उपाध्याय से फोन पर बात की, तब उन्होंने बताया कि संबंधित इमारत का रिवाइज एस्टीमेट आ चुका है, इसकी प्रशासकीय मान्यता भी मिल चुकी है। इस बिल्डिंग में कई सारे बदलाव किए जाना बाकी थे, इसलिए यह काम पूरा होने में देरी हुई, लेकिन आने वाले आठ से दस दिनों के भीतर यह काम पूरी तरह से खत्म किया जाएगा और ये इमारत जल्द से जल्द शुरू की जाएगी। गौरतलब है कि साल डेढ़ साल पहले इस नई इमारत का उद्घाटन पालक मंत्री संजय राठौड़ के हाथ से किया तो गया था, लेकिन यह उद्घाटन समारोह केवल औपचारिक कार्यक्रम साबित हुआ, क्योंकि अब तक इस इमारत को पुख्ता तरीके से शुरू नहीं किया गया है। बहरहाल देखना होगा कि ग्राम पंचायत समिति से जुड़े कामों के लिए जिम्मेदार वरिष्ठ अधिकारियों ने जो आश्वासन दिया है, उसके बाद इस इमारत का काम मुकम्मल हो पाता या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।